गुलबरगाश शहर में जील एजुकेशन प्रोफेशनल अकैडमी का इन्योगरेशन जनाब महुम्मद अफजल उद्दिन जुनेदी उर्फ सिराजबाबा के हातों अमल में आया है जील एजुकेशन इंस्टिटूट गुलबरगाश शहर में प्रिपरेशन आफ मेडिकल नीट आई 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 टी जे एंड केसेट इंटरेंस एक्जाम ट्रेनिंग कोर्स लेकर आया है अगर आप एक स्टुडेंट हैं और बेस्ट रैंक होल्डर डॉक्टर और इंग्लिश कोचिंग दी जा रही है सीबी असी स्टेट बोर्स लेवस और पी उसी स्टुडेंट्स के लिए ट्विशन भी दिये जाएंगे इस इनुग्रेशन के मौके पर अफजल उद्दिन जुनेदी और शिराज बाबा के अलावा इल्यासिड बागबन अली मिनामदार शादप मलीक अलामदार जाइदी और दीगर महमान दोस्त अबाब मौझूद थे मजीद जानकरी के लिए आप A2Z कॉंप्लेक्स अपोजिट अंकल पेट्रोल पम विसाइर दर्बार होटल गंज रोड पर जील एजुकेशन को विजिट कर सकते हैं यार फिस्क्रीन पर दिये नंबर पर कॉंटेट कर सकते हैं कर दोना झाल अलहम दिल्द आज हम यहां जील एजुकेशन कोचिंग सेंटर में की इनॉगरेशन की जिमन में जमा हुए हैं यहां पर जो है नीट की कोचिंग दी जाती है नीट एक्जाम की कोचिंग दी जाती है और बादबता बाम्बे से टीचर्स जो इसमें माहर हैं उनको बलाकर यहां पर नीट की बादबता ट्रेनिंग कोचिंग और इसके एक्जाम के तैयारियां यहां पर कराया जाते साथ में पी यू फरस्ट यर सकेंड यर की भी यहां टीचर्स के तर पर प्राया जाता तो इस जमन में मैं मरे अजिम अद्दीन साब और मुम्मद नखील अहमस साब मुम्मद जलील साब को दिल के अमेरिक गरायों से मुबार्ग बात पेश करता हूं और द्वा गो हूं कि आपकी इस कोशिश वो काविश को अल्ला तला कामियाबी अता फरमाए और आपके इस कोचिंग सेंटर में खूब बरकते हों और यहां पर हमारे बच्चे जो है इस्तिफ़ादा करें जील एड्यूकेशन का जिफ्तिता हुआ जनाब अजीम साब और जनाब निकल साब अमद निकल साब इसके जो है यहां के मालिक हैं चला रहे हैं प्रोफिसर हैं लेक्षरा रहे हैं और काफी जो है मुंबई से हिद्राबास से बेंगलूर से फेक्विल्टी यहां पे अरें फैसिलिटीज है यह दरबार होटल के बाजो कंच पे तो इसका फैदा उठाए और पंदरा साल का एक्सपरियंस है आप लोगों को यह बहुत माने रखता है एक्सपरियंस तो यहां पे आएंगे तो इन्शालला आपके रिजल्ट जरूर अच्छे नमरा से पास होंगे सब्सक्राइब और इसमें आगे बढ़ते हो बेटा हमारा पूरा सपोर्ट रहेगा और आपकल नेशनल में भी आए महां भी लेक्षर और उनसे आपको सब स्टूइंट से मैनेजमेंट से सुब लोगों से मुलाखत कराता हूँ आज जो हैं पर दरबार होटल के बाजू ज अब अद्यास से दुआ करता हूं कि बढ़ी जो हैं लोग तके फिर्ड और तरखी करना तरखी दे और यहां की आवाम को जो इनों बांबे इदर नमदब जो भाही हैं इनका बहुत सारा टाइम जो है जो है जो एज्यक्वेशन में महाराष्ट्रा में दिए हैं तो वहां पर एजिकोशन के बहुत तो ज्यादा यह है महाराष्ट्रा के अंदर तो वहां पर इनों कॉलिजन चुछ चला के जो है अच्छा अलम्दुल्ला एक नाम कमाई ब्रैंड बने हुए और अब जो प्रापर इनों गुलबरगा में रहती है हमारी अजीम साथ यहां पर आके जो इधारे हैं उनसे भी मैं रिक्वेस्ट करता हूं कि आप एक बार इनको विजिट करके अपने अपने कॉलिज में एक वरक्षाप रखेंगे इनका जो टैलेंट है देखके जो है आपके आपके स्टाप को स्कूल के बच्चें को जो है यहां पर भीजाई है और यह प्रास लिखते जब एक्दम क्या हो जाते हैं उनका डर निकाले काम जो है हमारे अजीम साहब उनकी टीम कर रहे है तो इसलिए हवाम से में बजारिस करता हूं कि आपने बच्चों को यहां पर लाग यहां यहां पर विजा के उनको अच्छी है एजुकेशन जो है तालीम देके इसका फ़िदा उठाइब जील एजुकेशन एक ब्रांच गुलबरगा में उपनिंग हुआ है फ्रम ड्रीमर्स टू अचीवर्स आजकल यंग स्टार्स जो नेट को क्रैक करना चाह रहे हैं आयटी को जेए को जो क्रैक करने की कोशिश कर रहे हैं गुलबरा डिस्ट कर बच्चों को किस तरीखे से क्रैक करना यह बताए जा रहा है यह जो जील एजुकेशन जो स्टार्ट किये हैं विसेड दरबार हुटल हमारे अजीम साब और उनकी तमाम टीम अलीम साब की टीम अजीम साब अब बता रहे हैं थे कि उनको 1516 साल का एक्सप्रेंस है दुलिला गुलबर गालों के लिए भी यह बहुत अच्छी गूड नियूज है कि यहां पर भी यंग स्टार्स के लिए एक ब्रांच खोले हैं तो मैं तमाम यंग स्टार्स से गुजारिश करता हूं कि आधर आए आकर एक दो क्लास बैठें बैठ कर समझें क्योंकि यहां पर लेक्षर भी बहुत अच्छे हैं जिसको जहां से जो सब्जेक्ट में लेक्षर की जूरत पड़ती है वैसे लेक्षर सिधर आने वाले हैं तो आप लोगों का अगर साथ रहा तो गुलबर डिस्टिक से मैं चाहता हूं कि हर साल एक पांच-दस बच्चे हमारे गुलब सब्सक्राइब के लिए भी बहुत अच्छी बात रहेगी और मैं सबसे पहले तो यह जो स्कूल्स और कॉलेजस के जो प्रिंसिपल्स हैं वह लोगों से भी गुजारिश करता हूंगे ऐसे लोगों के साथ आप मिलकर बात कर अपने बच्चों को यहां पर भेजेंगे तो बहुत अच्छा रहेगा मैं अजिम साब अलिम साब की तमाम टीम को मुबारक बात देता हूं कि अल्ला से दुआ गो भी हों कि अल्ला इनकी जो महनत चरी उसमें कामिया भी दे सबसे पहले मैं शुकर अदा करना चाहूंगा जितने भी हमारे चीफ गेस्ट से सब आये और स इंटिग्रेटेड कोर्स शुरू कर रहे हैं जो दो साल का रहेगा साथ ही साथ जेए इंटिग्रेटेड कोर्स भी है वो भी दो साल का है और एक वन येर कोर्स भी शुरू कर रहे हैं इसके साथ हम लोग एक फांडेशन का कोर्स शुरू कर रहे हैं 8th 9th 10th के लिए जो एक स जिसमें हम लोग नीट की भी प्रिप्रेशन कराएंगे और बोड की प्रिप्रेशन इंशालला हमारे पास यहीं पर बच्चे को वन स्टॉप है कहीं और इधर उदर जाने की ज़रूत नहीं है हम लोग एडवर्टाइजमेंट कर रहे हैं और काफी आप लोगों का साथ है इसमें और देखते हैं हम लोग स्कूल में जाके हम सेमिनार कर रहे हैं अभी कल एक सेमिनार हुआ हमारा बहुत अच्छा हुआ इंशालला काफी पैरेंट्स आये थे उनको हमने अवेर्नेस दी कित कितना जरूरी है और काफी पैरेंट्स इंट्रेस्टेड हैं कई सारे रेजिस्ट्रेशन हुए हैं हमारे बस यह है हमारा यह हमारा जील कोचिंग सेंटर है एक टूजट कॉंप्लेक्स सेकेंड फ्लोर अपोजिट अंकल पेट्रोल पंप बीसाइड दर्बार होटल और हमार कर सकते हैं हमारी वेबसाइड भी है जील एजू फॉर ओल डॉट को